हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज आपके सामने again one of the most beautiful tenth standard के लिए मैथमेटिक्स का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं दोस्तों। और आज के दिन क्या पढ़ने वाले हैं, आज अगेन क्या पढ़ने के लिए लेकर आया हूं, मैथमेटिक्स का पार्ट वन यानी अलजेब्रा सब्जेक्ट। जी हाँ दोस्तों, आपको याद होगा कि एक बेहतरीन चैप्टर, पहला चैप्टर जिसका नाम है लीनियर इक्वेशन, ये हमने स्टार्ट किया था। तो linear equation in two variable का आज मैं आपको बता दूं कि हम लाए हैं लगातार दसवां लेक्चर वीडियो। मानोगे नहीं आप, टेंथ स्टैंडर्ड के लिए दसवां लगातार लेक्चर वीडियो मैथ्स का लेकर आ रहा हूं, कंटिन्यूस हर दिन आपको मिल रहा होगा दोस्तों। और आज फाइनली ये जो चैप्टर है linear equation in two variables खत्म होने वाला है, यानी टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि आज जो हमारा सबसे आखिरी प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है दोस्तों प्रैक्टिस सेट नंबर 1.5, ये आपको मैं कराने जा रहा हूं। तो टोटल छह एग्जाम्पल है इस प्रैक्टिस सेट के अंदर। थ्योरेटिकल प्रॉब्लम है, ऑलरेडी मैंने सिखाया हुआ है किस प्रकार वर्ड प्रॉब्लम अगर दिया रहता है तो उसको पहले पढ़ना होता है, समझना होता है, उसको कंडीशंस बनाना होता है, उसके कंडीशन से हम इक्वेशंस बनाएंगे, इक्वेशंस को साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करेंगे एंड हमारे एक्स और वाई यानी जो भी अल्फाबेट्स रहेंगे उसके वैल्यू हम लोग निकाल लेंगे। ये हमने सीखा हुआ है। तो आ जाते हैं और छह एग्जांपल्स में से एटलीस्ट तीन से चार एग्जांपल कराऊंगा, बाकी एक से दो एग्जांपल छोड़ूंगा आपके लिए, इजी वाले, इजी वाले छोड़ता हूं मैं ताकि आप लोग होमवर्क कर पाओ। ठीक है, चलिए यार शुरुआत करते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे, फटाफट से इस पूरे लेक्चर को देखते हैं, ये चैप्टर को भी कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या दिया हुआ है आप देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो हमें एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, two numbers differ by three, मतलब कोई दो नंबर होंगे, वो दो नंबर क्या हो रहे हैं, थ्री से डिफर हो रहे हैं, यानी कि दोनों के बीच में क्या होगा, डिफरेंस आ रहा है, मतलब माइनस होगा। ये आप, आपको दिमाग में समझ में आ रहा होगा। The sum of twice the smaller number, यानी जो छोटा नंबर होगा उसको अगर मैं सम करूं, यानी क्या करूं दोस्तों कि अगर वो छोटे वाले नंबर को मैं प्लस करूं, ठीक है, the sum of twice the smaller number, smaller number को डबल करूं ट्वाइस और उसको प्लस करूं थ्री टाइम्स ग्रेटर नंबर के साथ, तो कितना आएगा, नाइनटीन आएगा। और हमें पूछा है फाइंड द नंबर, यानी इन शॉर्ट हमें दोनों नंबर निकालने हैं। ठीक है, तो मैं सबसे पहले मान लेता हूं लेट, क्या मानता हूं कि लेट द टू नंबर्स, दो नंबर्स जो होंगे, तो अभी देखो यहाँ पे क्लियरली बोल रखा है कि एक नंबर स्मॉलर है एक नंबर ग्रेटर है, तो मैं डायरेक्ट बोलता हूं कि लेट द ग्रेटर नंबर, जो बड़ा नंबर है उसको पहले ले रहा हूं, let the greater number is equal to x. मैंने क्या मान लिया कि जो मेरा बड़ा वाला नंबर है वो एक्स है एंड स्मॉलर जो नंबर है, स्मॉलर नंबर जो है वो मान लेता हूं मैं, क्या मान लूं दोस्तों, वाई मान लेता हूं। ठीक है, रिस्पेक्टिवली। ठीक है, क्या मान लूंगा कि मैंने छोटा वाला नंबर मान लिया वाई है, बड़ा वाला नंबर मान लिया एक्स है। इतना समझ में आ गया होगा, बहुत बेसिक सा चीजें हैं। देखो क्या होता है, जब भी हम लोग वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो आपको बस समझना पड़ रहा है और सबसे पहले लेट करना पड़ेगा। लेट मतलब कि किसी चीज को मानना पड़ेगा, कोई भी चीज को हम नहीं मानेंगे तो हमको कैसे पता चलेगा। तो अगर कोई दो नंबर है तो हमने मान लिया कि बड़ा वाला एक्स है छोटा वाला वाई है, ये मैंने मान लिया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि ये दोनों नंबर के हिसाब से हम क्या करेंगे, अपना कंडीशंस बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें दिया क्या है, यहाँ पे देखो फर्स्ट कंडीशन, पहला कंडीशन क्लियरली इन्होंने दे रखा है और पहले कंडीशन के हिसाब से ये लोग क्या बोलते हैं कि दोनों नंबर डिफर कर रहे हैं थ्री से, यानी कि दोनों नंबर होगा वो थ्री आएगा, यानी कि दोनों का जो डिफरेंस होगा वो थ्री आएगा। तो हम माइनस कर लेंगे बड़े नंबर को छोटे नंबर से, तो यानी कि x बड़ा नंबर माइनस छोटा number is equal to three, तो ये क्या बन जाएगा मेरा इक्वेशन नंबर वन।
X minus y is equal to three, बड़ा माइनस छोटा इज इक्वल टू थ्री, ये क्या आ जाएगा दोस्तों, मेरा इक्वेशन नंबर वन आएगा, मैंने मान लिया। दूसरा कंडीशन देखो, देखो बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं। हमको क्या लगता है जब हम क्वेश्चन थ्योरेटिकल दिया होता है ना एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में तो हमें ये दिखेगा, एग्जाम में हमें तो ये क्वेश्चन दिखेगा, ये दिख रहा है आपको, ये क्वेश्चन दिखेगा। तो बहुत सारे जो बच्चे होते हैं जिनको एक्चुअल में कन्वर्ट करने नहीं आता या फिर इंग्लिश को हिंदी में कन्वर्ट करना या फिर समझना नहीं आता, तो वो लोग छोड़ देंगे क्वेश्चन को, दो तीन मार्क्स का आएगा छोड़ के चले जाएंगे, क्या मतलब है। लेकिन जो लोग ने पढ़ाई की है, हमारे वीडियोस देखे, कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर किया और कन्वर्ट करना आता है उनको, तो उनको कोई परेशानी नहीं होगी, बिकॉज इतना सिंपल है यार कि दोनों के बीच का डिफरेंस थ्री है। तो मैंने क्या किया, x minus y equal to three, question number one बना लिया। दूसरा कंडीशन क्या बोलता है देखो, दूसरा कंडीशन बोलता है कि the sum of twice the smaller number, यानी कि जो छोटा नंबर है, छोटा नंबर क्या है मेरे लिए, वाई है, ठीक है, छोटा नंबर मेरे लिए y है, तो इसका क्या करना है, ट्वाइस करना है, twice the smaller number, y को मैंने टू से मल्टीप्लाई किया तो ये क्या हो गया, डबल हो गया, ट्वाइस हो गया। The sum of twice the smaller number and thrice the greater number, यानी बड़ा नंबर जो है उसको थ्राइस करना है, यानी थ्री करना है, तो थ्री टाइम्स एक्स हो जाएगा, बड़ा नंबर के साथ थ्राइस करना है मतलब तीन गुना, तो थ्री एक्स हो गया। एंड ये किसके बराबर है, नाइनटीन के बराबर है, किसके बराबर है, इज नाइनटीन, तो इज इक्वल टू नाइनटीन, ठीक है। अब इसको अरेंज कर दो, ये थ्री एक्स को पहले लिख दो, टू वाई को बाद में लिख दो, पहले एक्स वाला होता है ना, तो हम इसको अरेंज कर देंगे, three x plus two y that will be equal to nineteen, और इसको मान लूंगा मैं इक्वेशन नंबर टू। क्या मान लूंगा दोस्तों, इसको मैं मान लूंगा हमारा इक्वेशन नंबर टू। अब यहाँ पे आपको एक इक्वेशन मिल गया, यहाँ पे आप दूसरा इक्वेशन ले लोगे। अब मैं सिंपली क्या करता हूं, इसको सॉल्व करता हूं, ठीक है। देखो यहाँ पे ध्यान से, सिंपली आपके सामने मैं इसको सॉल्व करूंगा। पहला equation x minus y is equal to three, ठीक है, ये फर्स्ट इक्वेशन है। दूसरा इक्वेशन आपके सामने अभी अभी निकाला मैंने, three x plus two y, three x plus two y is equal to nineteen. लेकिन आप यहाँ पे आप जब देखोगे, यहाँ पे आपको एक चीज रियलाइज होगा कि हमारा कोई भी एक ऐसा x या फिर y नहीं है जिसमें कोएफिशिएंट सेम हो। तो अगर इसके पास x है, इसके पास थ्री एक्स है, तो ये x को मैं थ्री एक्स बना सकता हूं क्या? तो मैं पूरे को क्या करूंगा दोस्तों, मैं पूरे को चुपचाप थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो ये पूरे जब पूरा जो इक्वेशन है ये थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये थ्री एक्स बन जाएगा जो कि बराबर हो जाएगा। तो हम लोग सॉल्व करेंगे यहाँ पे एक और नया इक्वेशन बनेगा, क्या बन जाएगा, three multiply by x is three x, three multiply by minus y is minus three y is equal to three multiply by three is nine. ये बन गया हमारा एक नया इक्वेशन जिसको हम लोग नाम देंगे इक्वेशन नंबर थ्री। अब हमारा पुराना इक्वेशन सेकंड वाला तो वैसे का वैसे ही है, जो कि है three x plus two y is equal to nineteen, ये तो वैसे ही है, इसको हम लोग प्लस या फिर माइनस कर सकते हैं। क्या करना पड़ेगा, ये थ्री एक्स है, ये थ्री एक्स है, कैंसिल अगर करना है तो मुझे यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा, तो यहाँ पे माइनस, यहाँ पे भी माइनस, यहाँ पे भी माइनस, नाइन में से नाइनटीन माइनस होगा तो कितना बचेगा दोस्तों, माइनस टेन बचेगा, इज इक्वल टू यहाँ पे आ जाएगा minus three y minus two y, कितना आ जाएगा दोस्तों, माइनस फाइव वाई आ जाएगा, करेक्ट है। माइनस थ्री वाई है, नीचे माइनस टू वाई, तो minus three minus two minus five y हो जाएगा, और ये थ्री एक्स और ये थ्री एक्स कैंसिल हो जाएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो minus five y is equal to minus ten बच रहा है, therefore y will be equal to कितना हो जाएगा, ten upon five, ten upon five हो जाएगा। तो हमारा आंसर कितना आ गया y का, y will be equal to two, यानी कि जो y हमने माना था, y क्या माना था दोस्तों, स्मॉलर नंबर, स्मॉलर नंबर मिल गया हमें, यानी कि जो हमारा छोटा वाला नंबर है कितना आ रहा है दोस्तों, y का वैल्यू जो आ रहा है वो टू आ रहा है, यानी कि the smaller number will get two. अब बड़ा आंसर निकालना है, बड़ा वाला निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, put इसको मैं क्या करता हूं, हमारे इक्वेशन में इसको पुट कर देता हूं। कौन से इक्वेशन में पुट करो, आपके ऊपर है, चलो put in equation number one. ये मेरा वन इक्वेशन है, क्या है one equation, x minus y is equal to three है ना, ये मेरा वन इक्वेशन है जिसमें मुझे y का वैल्यू मिल चुका है। तो y के जगह पे मैं क्या पुट ऑन करूंगा दोस्तों, आप ही बताओ क्या पुट ऑन करूंगा। Y का वैल्यू टू आया तो y के जगह पे टू डाल दो, तो x माइनस वाई के जगह पे टू हो गया is equal to three, therefore x will be equal to three, two उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो three plus two, therefore x will be equal to five. तो मिल गया हमें आंसर। यानी कि हमें जो पूछा था, क्या पूछा था दोस्तों, निकालने के लिए बोला था कि स्मॉलर नंबर निकालो, ठीक है, और बिगर नंबर निकालो, स्मॉलर नंबर निकालो और बिगर नंबर, दोनों ही नंबर निकालने बोला था। तो हमने निकाल लिया कि स्मॉलर नंबर y था हमारा, ठीक है, स्मॉलर नंबर y था तो y का वैल्यू आ गया हमारा टू, और बिगर नंबर हमारे लिए x था तो x का वैल्यू भी आ गया हमारे लिए फाइव। कितना आसानी से हमने ये दोनों आंसर निकाल लिया, ये आप ही देख सकते हो, ठीक है। तो will got the answer that is two and five, these both are our answer, ठीक है, क्लियर है। तो ये हो गया हमारा आज का पहला क्वेश्चन, कितना सिंपल है और ऐसे ही क्वेश्चन आते भी एग्जाम में। एग्जाम में अगर आप देखोगे तो ऐसे क्वेश्चंस आते भी है और डेफिनेटली दो या तीन मार्क्स के लिए आएगा तो आप उसको सॉल्व करके दिखा सकते हो, है कि नहीं दोस्तों। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। उम्मीद कर रहा हूं आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आया क्या? हाँ आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू यार, क्वेश्चन नंबर टू आप देखोगे ना आपके बुक में देखना, क्वेश्चन नंबर टू इतना इजी है ना यार, पेरीमीटर निकालने और रेक्टेंगल का और एरिया वेरिया निकालने बोला है, बहुत सिंपल है, मतलब मैं ये कराने नहीं वाला हूं क्योंकि बहुत ज्यादा सिंपल है और हर एक कराऊंगा तो मैं पूरा का पूरा प्रॉब्लम सेट में करा सकता हूं, माफ कीजिएगा, पूरा का पूरा एक्सरसाइज प्रैक्टिस सेट में करा सकता हूं, लेकिन यार आपके लिए तो छोड़ू तो आपके लिए जो इजी वाले वो छोड़ रहा हूं। तो question number two is very easy, all examples में सबसे इजी क्वेश्चन नंबर टू है, जरूर से कर लेना, ये आप लोग को होमवर्क दे रहा हूं। बस उसका क्या है, लेंथ और लेंथ ऊपर नीचे दिया हुआ है, right hand left hand side में क्या दिया हुआ है, ब्रेड्थ दिया हुआ है। हमारा फॉर्मूला आपको पता ही है, पेरीमीटर का रेक्टेंगल का क्या होता है, two length plus breadth, area का फॉर्मूला पता ही है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ डाल दो और कैलकुलेट कर लो, हमारा आंसर आ जाएगा। इक्वेशंस बनेंगे फिर आंसर आएगा। हम सीधा चलेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री कि the sum of father's age and twice the age of son, यानी कि क्या बोला है हम लोग को यहाँ पे कि जो हमारा फादर्स एज है, ठीक है, हमारा फादर और किसका एग्जाम्पल है, the sum of father's age and twice the age of his son is seventy, मतलब फादर और सन वाला एग्जांपल है। ऐसे एग्जांपल्स एग्जाम में पूछने के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं क्योंकि यार जो एग्जामिनर होता है ना वो चेक करना चाहता है क्या आपके पास मेंटल एबिलिटी है कि नहीं, क्योंकि ये सब चीज ना कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी क्वेश्चंस पूछते हैं, तो जानबूझ के ऐसे क्वेश्चंस डालेंगे, वो फादर सन वाला, डॉटर सन वाला, डॉटर मदर वाला, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। तो बिल्कुल चिंता मत करना। सबसे पहले हम मान लेंगे जो भी हमको मानना है, क्या मानेंगे, फादर दिया हुआ है और सन दिया है, तो हम लोग को क्या कैलकुलेट करना है, फाइंड देयर प्रेजेंट एज, यानी सन और फादर दोनों दोनों जो है उनका हम लोग को क्या कैलकुलेट करना है, एज कैलकुलेट करना है। तो हम मान लेते हैं let let the father age, father का एज हम मान लेते हैं कि है एक्स ईयर, ठीक है, फादर का एज मान लिया एक्स ईयर और सन जो होगा, जो बेटा होगा उसका एज भी मान लेता हूं मैं वाई ईयर, वाई ईयर्स, ये दोनों मान लिया। मानने में क्या जाता है, मान सकता हूं मैं, तो let the father age be X year and the son age be Y year, ठीक है। तो हमारे दो कंडीशंस यहाँ पे जो दिए हुए हैं उसको हम लोग कंसीडर करते हैं। तो हमारा जो फर्स्ट कंडीशन बनता है, क्या बनता है दोस्तों, फर्स्ट कंडीशन यहाँ पे लिखो, आपको यहाँ पे दिखेगा। फर्स्ट कंडीशन क्या है कि the sum of father age and twice the age of son. तो फादर एज क्या है X and twice the age of son, son age का, सन का एज क्या है वाई ईयर, मतलब ट्वाइस मतलब two times Y, father age two times son age क्या है इस 70, यानी कि x plus two y is equal to seventy हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये क्या बन जाएगा मेरे लिए इक्वेशन नंबर वन। इसके आगे कुछ कर सकता हूँ क्या इसको, इसको मैं कुछ कट वगैरह भी नहीं कर सकता, तो ये क्या हो जाएगा x plus two y is equal to seventy मेरा इक्वेशन नंबर वन बन जाएगा, ठीक है। अब मेरा सेकंड कंडीशन निकालो, इस क्वेश्चन में सेकंड कंडीशन भी दिया होगा ऑब्वियसली, क्योंकि एक से काम नहीं चलने वाला। तो दूसरा कंडीशन क्या बोल रहा है कि if we double the age of father, father का एज को डबल करना है, फादर कौन है एक्स है, तो उसका डबल मतलब टू एक्स हो जाएगा। तो if we double the age of father and add to the age of son, मतलब इसको मैं ऐड करूं सन के एज के साथ, सन का एज क्या है वाई, तो टू एक्स प्लस वाई जो होगा वो किसके बराबर होगा 95 होगा। तो two x plus y is equal to ninety five, ये क्या बन जाएगा मेरे लिए, इसको मैं कुछ और छोटा कर सकता हूँ क्या, कैंसिल कर सकता हूँ नहीं, तो ये हो जाएगा हमारे लिए इक्वेशन नंबर टू। मतलब इन शॉर्ट हमने दोनों इक्वेशन दोनों कंडीशन से निकाल लिए। अब ये दोनों इक्वेशन को लेना है, साइमल्टेनियस इक्वेशन आता है, ये सॉल्व करना है, सॉल्व करना है, हमारा आंसर आ जाएगा एक्स और वाई का, यानी फादर और सन के एज का आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करूंगा बताओ, यहाँ पे एक लाइन खींचता हूं। अब ये दोनों को मैं एक के नीचे एक लिखता हूं, यहां पे लिखता हूं पहले, देखो यहां पे ध्यान से, यहां पे मेरा पहला कंडीशन क्या है x plus two y is equal to seventy, ये मेरा पहला कंडीशन है, ठीक है। दूसरा कंडीशन क्या है, मतलब दूसरा इक्वेशन है two x plus y is equal to ninety five, ये मेरा दूसरा है। लेकिन आपने एक चीज नोटिस किया होगा, क्या मैं इसको डायरेक्ट सॉल्व कर सकता हूं क्या नहीं? क्यों डायरेक्ट नहीं? क्योंकि ये दोनों में से किसी का भी एक्स एक्स का वैल्यू सेम नहीं है, वाई वाई का वैल्यू सेम नहीं है। तो ये टू एक्स है, ये एक्स है, तो मैं इसको क्या बना सकता हूँ, टू एक्स बना सकता हूँ। अगर मैंने क्या किया, इसको टू एक्स बनाना है तो मुझे ये पूरे को, ये पूरे को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये सब टू एक्स बन जाएगा, आगे ये हो जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, ये ऊपर वाले इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई किया, क्यों किया, ताकि ये टू एक्स बन सके। ये सब चीज मुझे बोलने की जरूरत नहीं, आप लोगों को पहले से ही समझ में आ गया होगा, ये इतना ईजी सब चीजें हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, क्या देखना कि यहाँ पे जब टू एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो नया इक्वेशन बन रहा है two x, two multiply by two y is four y, समझ में आ रहा है कि नहीं? देखो two x two multiply by two y is four y, ठीक है, four y is equal to seventy multiply by two is one forty, एक सौ चालीस। ये नया इक्वेशन बना, इक्वेशन नंबर थ्री। समझ में आया? अगला जो नीचे वाला जो इक्वेशन है वो सेम एज इट इज रहने वाला है, तो two x plus y is equal to ninety five, तो two x plus y is equal to ninety five ये वैसे का वैसे ही रहेगा, इसका नाम इक्वेशन नंबर टू वैसे का वैसे ही रहेगा, इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये टू एक्स टू एक्स को कैंसिल करना, यानी कि इन शॉर्ट मुझे क्या करना पड़ेगा दोस्तों, माइनस करना पड़ेगा, तो ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस हो जाएगा। तो 140 में से 95 माइनस करो, कितना बचेगा, 45 बचेगा, ठीक है, बीच में इक्वल आ जाएगा। ये फोर वाई में से वाई गया, कितना बचेगा दोस्तों, थ्री वाई बचेगा। ये two x minus two x तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो three y is equal to forty five बचा, therefore y will be equal to कितना हो जाएगा, ये फोर्टी फाइव डिवाइड बाय थ्री हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा, वाई का वैल्यू आ गया पंद्रह। वाई कौन था दोस्तों, Y कौन था बताओ, हमने क्या माना था, y कौन है, y son age is equal to y माना था, तो यानी कि आ गया ये हमारा सन का एज, तो son age is equal to 15 year लिख दो यहाँ पे, सन एज 15 ईयर, ठीक है। अब एक और कंडीशन बचा हुआ है, लेकिन क्या बचा हुआ है कि हम क्या करेंगे, ये जो y is equal to 15 आया ना, ये कितना आया y is equal to 15 जो आया, इसको उठा के किसी एक इक्वेशन में डाल दूंगा, तो हमारा छोटा वाला जो इक्वेशन है इक्वेशन नंबर 1 में डाल दूं। चलो तो मैं डालूंगा यहाँ पे put in equation number 1। क्या है इक्वेशन नंबर 1 मेरा, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है x plus two y is equal to seventy, x plus two y is equal to seventy पहला कंडीशन है, डाल दिया उसमें। मेरा y का वैल्यू 15 मुझे पता है, तो x प्लस टू, y का वैल्यू क्या है 15 डाल दिया, कैलकुलेट कर लो, ठीक है। क्या हो जाएगा solve, x plus two multiply by fifteen is thirty is equal to seventy, तो therefore x will be equal to seventy minus thirty, तो हमारा x का वैल्यू यहां से मिल जाएगा 40, तो x का वैल्यू आ गया 40, यानी कि x हमने क्या माना था, x माना था हमने फादर का एज, तो हमारा आंसर आ गया दोस्तों कि फादर जो होगा, पप्पा का जो एज होगा वो कितना होगा, 70 ईयर्स होगा। क्लियर है, है कि नहीं दोस्तों, क्लियर है कि नहीं? देखो कितना सिंपल एग्जांपल था, इससे ज्यादा सिंपल हो सकता है और ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में। फादर और सन के एज वाला एग्जांपल मैंने अक्सर नोटिस किया है दोस्तों कि ये आता है एग्जाम में, और उम्मीद करता हूं कि ये आपको आज मैंने सॉल्व करवा दिया है। लाइफ में कभी ऐसा कुछ क्वेश्चन आया सन और फादर का, इस प्रकार के कंडीशंस आए, इसके अलग भी कंडीशंस अगर आ जाएंगे तो भी आप लोग उसको सॉल्व करके दिखा सकते हो, है कि नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर से मुझे कमेंट करके बता देना, और वीडियो पसंद आ रहा होगा तो लाइक भी करते जाना, बहुत मोटिवेशन आता है दोस्तों। जब मैं देखता हूँ ना कि बहुत सारे लाइक जब दिख रहे तो मुझे अपने आप एनर्जी आती है कि मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग पसंद कर रहे हैं, तो अगला वीडियो मैं और ज्यादा जल्दी बनाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन जब आप लाइक नहीं करते तो ऐसा लगता है यार मतलब इतना मेहनत कर रहा हूँ फिर भी आप लोग उसका फल नहीं दे रहे हो। तो प्लीज यार लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, ठीक है, अच्छा लगेगा मुझे, ठीक है। चलो अब जाते हैं हमारे अगले एग्जाम्पल की तरफ। अगला एग्जाम्पल क्या है, हाँ नेक्स्ट एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर क्या है ये, हाँ एग्जाम्पल नंबर 4। तो एग्जाम्पल नंबर 4 हमारा, हम चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। तो यहां पे क्वेश्चन पहले समझो, क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो, क्या बोल रहा है, denominator of a fraction is 4। कोई फ्रैक्शन होगा, उसका डिनोमिनेटर क्या है, 4 more than twice its numerator. उसका जो न्यूमरेटर होगा उससे 4 गुना, जो 2 गुना है उससे 4 ज्यादा है। Denominator becomes 12 times the numerator, मतलब जो डिनोमिनेटर होगा वो 12 गुना हो जाएगा न्यूमरेटर से, और दोनों जो न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर है वो 6 से रिड्यूस हो जाएंगे। तो फ्रैक्शन क्या है बताओ, यानी कि हमें फ्रैक्शन निकालने पूछा है। तो सबसे पहले मैं मान लेता हूं कि जो मेरा फ्रैक्शन है ना वही कुछ वैल्यू है, तो मैं मान लेता हूं, क्या मान लूंगा, देखो यहां पे ध्यान से, यहां पे सॉल्व करता हूं। लेट द, हमारा favourite dialogue, let the fraction, क्या मान लूं बताओ, फ्रैक्शन कभी भी क्या होता है, ऊपर अपॉन नीचे, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर को ही फ्रैक्शन बोलते हैं। तो मैं मान लूंगा कि कोई एक मेरा क्या है, फ्रैक्शन है। तो मैं मान लेता हूं कि let the fraction is equal to x upon y. मैंने क्या मान लिया कि जो भी मेरा फ्रैक्शन रहेगा वो x अपॉन वाई रहेगा। ऑब्वियसली ऊपर वाला जो होता है न्यूमरेटर होता है, नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है, सब जानते हैं। तो x मेरा न्यूमरेटर बन गया, y मेरा डिनोमिनेटर बन गया। समझ में आ गया? ये पहला पहला हमारा स्टेटमेंट रहेगा कि ये हमने लेट करके मान लिया fraction is equal to this this this. अब मेरा पहला कंडीशन हम जाते हैं, फर्स्ट कंडीशन क्या बोलता है पहला कंडीशन, देखो।
पहला कंडीशन क्या बोलेगा देखो, पहला कंडीशन ये बोलता है कि the denominator of a fraction is four more than twice the numerator. तो ट्वाइस द न्यूमरेटर मतलब क्या हो जाएगा, टू टाइम्स न्यूमरेटर क्या है मेरे लिए, एक्स, ठीक है। Denominator of a fraction is four more, यानी कि जो डिनोमिनेटर फ्रैक्शन रहेगा तो y इज इक्वल टू रहेगा ना, तो ये मेरा डिनोमिनेटर है फ्रैक्शन का, is equal to denominator of fraction is four more than twice, तो ये मोर देन ट्वाइस हो गया, लेकिन चार ज्यादा होना चाहिए, यानी कि टू एक्स प्लस फोर, चार ज्यादा मतलब टू एक्स प्लस फोर रहेगा। तो हमारा वैल्यू क्या मिला, y इज इक्वल टू क्या मिल रहा है, y is equal to four plus two x, sorry two x plus four मिल रहा है। इसको अगर मैं सॉल्व कर लूं, मतलब, अ, x और y को साथ में रखूं, तो ये टू एक्स को वैसे का वैसे ही रखता हूं, y को उसके पास लाता हूं तो टू एक्स माइनस वाई हो जाएगा, and that will be equal to क्या हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। y, अ, फोर उधर गया तो माइनस फोर हो गया। तो हमारा एक्चुअल में वैल्यू कितना आ रहा है, पहला कंडीशन क्या आ रहा है हमारा इक्वेशन नंबर वन कि two x minus y is equal to minus four. इतना समझ में आया? कमेंट कर दो यार, समझ में आ गया तो कमेंट कर दो। देखो क्या होता है ना कि ये सब चीज आपके लिए नया है, लेकिन मैं आपको बता चुका हूं कि कैसे इसको एनालाइज करना है, हमने ये सब चीज पहले सीख लिया है इसके पहले के लेक्चर्स में, तो आज भी वही चीज बता रहा हूं, कुछ नया नहीं है इसमें। यहाँ पे आप जब देख पा रहे होंगे कि क्या किया है हमने, फर्स्ट कंडीशन हमने समझा, पहला कंडीशन क्या बोलता है कि जो डिनोमिनेटर होगा फ्रैक्शन का, देखो आपके सामने ही है ना, बस क्वेश्चन को रीड करना है और इक्वेशन बनाना है, क्वेश्चन को रीड करना है और कंडीशन बनाना है, कुछ नहीं है। तो हमने बोला कि द डिनोमिनेटर जो होगा, डिनोमिनेटर y है, इज इक्वल टू क्या होगा, चार ज्यादा, चार ज्यादा, फोर मोर बोला है, चार ज्यादा मतलब प्लस करना पड़ेगा फोर, किससे, ट्वाइस द न्यूमरेटर, मतलब दो गुना न्यूमरेटर का, तो टू एक्स प्लस फोर, इसको अरेंज कर दिया, हमारा इक्वेशन नंबर वन आ गया। अब चलते हैं सेकंड कंडीशन पे, क्या बोलते हैं सेकंड कंडीशन, वो भी चेक कर लो। सेकंड कंडीशन क्या बोलता है चेक कर लो। सेकंड कंडीशन ये बोलता है, देखो यहां से चालू हो रहा है second condition, denominator becomes twelve times the numerator, मतलब डिनोमिनेटर क्या है, y है, is equal to is twelve times the numerator, मतलब बारह गुना किसका, न्यूमरेटर का, मतलब x। लेकिन आगे भी दिया है if both the numerator and denominator reduce by six, मतलब दोनों ही न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों ही छह से रिड्यूस हो रहे, रिड्यूस हो रहे मतलब छह से माइनस हो रहे, मतलब माइनस सिक्स करना पड़ेगा, यानी कि ट्वेल्व जो है, सॉरी ट्वेल्व तो एक नंबर है, लेकिन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों ही सिक्स से माइनस हो रहे हैं, यानी x माइनस सिक्स यहां हो जाएगा, ठीक है, x माइनस सिक्स यहां हो जाएगा, और ये y भी अकेला नहीं रहेगा, y भी क्या हो जाएगा, y भी हो जाएगा दोस्तों y माइनस सिक्स। तो y minus six is equal to twelve bracket में x माइनस सिक्स। अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, तो ये y माइनस सिक्स वैसे का वैसे ही रहेगा, that will be equal to twelve multiply by x is twelve x minus twelve multiply by six is seventy two. Number number को साथ में ले लो और x और y को साथ में ले लो, तो बारह एक्स को इधर रखूंगा, y उसके पास लाऊंगा तो ये हो जाएगा twelve x minus y, that will be equal to, that will be equal to minus seventy two उधर ही था, और, uh, माइनस सिक्स लाऊंगा तो प्लस हो जाएगा, तो minus seventy two plus six कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू में से छह निकालो कितना बचता है, सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स बचता है। तो हमारा आंसर आएगा यहाँ पे is equal to sixty six, ठीक है, ठीक है ना, twelve x minus y is equal to sixty six, समझ में आ रहा है? ओके चेक करते हैं, माइनस सेवेंटी टू दे रही है, ठीक है, ट्वेल्व एक्स लाया मैंने, ट्वेल्व एक्स माइनस वाई किया, ठीक है, हाँ Okay, twelve x minus y, check कर रहा हूँ दोस्तों, ट्वेल्व एक्स माइनस वाई इधर लाया, ठीक है, ट्वेल्व एक्स माइनस वाई इधर लाया और उधर भेज दिया plus seventy two, plus seventy two minus six, बराबर सिक्सटी सिक्स, बराबर करेक्ट आया, एक नंबर आया, ठीक है। कभी कभी हम लोग को क्रॉस चेक कर लेना चाहिए, नहीं तो हम लोग को कभी कभी अपने आप पे भी डाउट रहता है ना कि हमने सही किया कि नहीं किया, तो हमने यही क्रॉस चेक किया कि मैंने बराबर किया, नहीं तो देखो एक छोटी सी गलती, आपको याद होगा कि मेरा एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने करा रहा था, डिजिटल बोर्ड के ऊपर ही करा रहा था कुछ दिन पहले, मुझे एक माइनस के सिंबल के वजह से पूरा इक्वेशन को रॉन्ग करना पड़ा, मतलब रॉन्ग हो गया मेरे से, फिर से मुझे दोबारा सॉल्व करना पड़ा। तो वापस से आप लोग के लिए भी मैं एक चीज बता रहा हूँ कि whenever you are writing answers in your examination, खासकर मैथमेटिक्स जैसे सब्जेक्ट में, तो छोटा छोटा माइनस प्लस का भी सिंबल एक बार क्रॉस चेक कर लेना कि आप जो कर रहे हो वो सही कर रहे हो। ज्यादा टाइम नहीं लगता है, दस सेकंड लगता है दोस्तों क्रॉस चेक करने में, आराम से हो जाता है, ताकि कॉन्फिडेंस आ जाएगा अगले स्टेप के लिए, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा, बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया। अब यहाँ पे लेता हूं मैं दूसरा मार्कर, देखो अब दो कंडीशन कौन कौन से बन गए। मेरा पहला कंडीशन था क्या, two x minus y is equal to minus four, ये मेरा पहला कंडीशन था। दूसरा है देखो twelve x, twelve x minus y is equal to sixty six, ये मेरा क्या है, दूसरा कंडीशन है। अब यहां पे इसको मैं क्या करूंगा, साइमल्टेनियस इक्वेशन के साथ सॉल्व करूंगा। लेकिन यहां पे आप देखो कि क्या एक्स और वाई के किसी के भी कोएफिशिएंट सेम है क्या, तो यहां पे देखा ये टू है, ये ट्वेल्व है, सेम नहीं है, ये वाई वाई सेम है ना, ये वाई है, ये वाई है, मतलब दोनों के पास वन है वन है, इसको मैं सॉल्व कर सकता हूं, लेकिन दोनों ही माइनस है, तो दोनों ही माइनस तो कैंसिल नहीं होगा, मुझे प्लस करना पड़ेगा। यानी कि इन शॉर्ट क्या करना पड़ेगा मुझे, अगर इसको जो हमारा ये जो कंडीशन है ना, इसको अगर मुझे चेंज करना है, यानी कि ये दोनों को कैंसिल करना पड़ेगा, तो एक मेरा प्लस होना चाहिए, ठीक है, और दूसरा माइनस होना चाहिए। तो अगर यहाँ पे मैं प्लस लगाऊंगा तो ये एज इट इज रहेगा, ठीक है। तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा यहाँ पे, मुझे यहाँ पे लगाना पड़ेगा माइनस। तो जब मैं माइनस लगाऊंगा तो ये माइनस क्या बन जाएगा, ये प्लस बन जाएगा और यहाँ पे माइनस हो जाएगा। तो minus four minus sixty six हो जाएगा दोस्तों, minus seventy, that will be equal to ये माइनस वाई प्लस वाई हो जाएगा कैंसल, और ये टू माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा, माइनस टेन एक्स। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो minus ten x is equal to seventy, therefore x will be equal to seventy by ten हो जाएगा। तो हमारा एक्स का वैल्यू यहां से मिल जाएगा, बताओ कितना हो जाएगा, x is equal to seven. यार कितना सिंपल है, कितना आ गया एक्स का वैल्यू हमारे पास सेवन आ गया, ठीक है, एक्स का वैल्यू सेवन आ गया। किसी एक में डाल दो, किसमें डालोगे बताओ, ये वन है, ये टू है, करेक्ट है। इसमें डालोगे, मैं करता हूं वन में सब्सटीट्यूट, तो put in equation number one, one में डाल देता हूं यहाँ पे। वन क्या है मेरे पास, इक्वेशन नंबर वन क्या है, two x minus y will be equal to minus four है, करेक्ट है, यही है हमारे पास। अब इसमें मुझे डालना है x के जगह पे सेवन, तो टू एक्स के जगह पे मैं सेवन डाल दिया, minus y is equal to minus four, solve कर लो, टू सेवन फोर्टीन minus y is equal to minus four, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर को इधर लाऊंगा तो फोर्टीन प्लस फोर हो जाएगा, y को उधर भेज दूंगा तो इक्वल टू वाई हो जाएगा, यानी कि y will be equal to eighteen. हमारा y का वैल्यू कितना आ गया, एटीन आ गया। तो हमने क्या माना था एक्चुअल में कि फ्रैक्शन निकालना है, तो हमें एक्चुअली फ्रैक्शन निकालना था, क्या निकालना था, फ्रैक्शन, फ्रैक्शन निकालना था ना हम लोग को। तो फ्रैक्शन हमने क्या मानना था, x अपॉन वाई माना था। तो x मेरे लिए क्या आया है दोस्तों, x मेरे लिए सेवन आया है और y मेरे लिए एटीन आया, तो हमारा फ्रैक्शन क्या हो गया, सेवन अपॉन एटीन।
हमारा फ्रैक्शन क्या हो गया? सेवन अपॉन एटीन। कितना सिंपल है देखो, लोगों को लगता है फ्रैक्शन निकालना मतलब बहुत बड़ी बात हो गई, लेकिन कितना आसानी से आपने आंसर निकाल लिया कि our fraction is seven upon eighteen, seven upon eighteen. ये कितना आसानी से निकल गया। क्लियर है, समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ। चलो फटाफट से सॉल्व कराएंगे दोस्तों, क्योंकि आप लोग को हर एक नॉलेज देना है। अब देखो क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत सिंपल है, बॉक्सेस वाला यार, उससे सिंपल कुछ है ही नहीं। एक तो सेकंड वाला एग्जांपल होमवर्क था, ये पांचवा भी होमवर्क दे रहा हूं क्योंकि ये इतना सिंपल है यार, मतलब एक बार कोशिश करो ना, आपके बुक में देखो वो चीज कितना सिंपल लिखा हुआ है, आप खुद ही इक्वेशन बना लोगे, चुटकी बजाते सॉल्व करोगे। थोड़ा जो मीडियम लेवल का भी हार्ड है वो मैं करा रहा हूं, जो एकदम हार्ड है वो तो करा ही रहा हूं, लेकिन ये पांचवा भी आपके लिए होमवर्क है, बहुत सिंपल है, करके देखो, बहुत ईजिली आंसर आएगा। नहीं आता है तो कुछ बात होती है तो मैं पूछ बता दूंगा आपको, कोई टेंशन की बात नहीं है। मुझे कमेंट करो या फिर मुझे Instagram पे डीएम कर लेना, मैसेज कर, कर देना, मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दूंगा, कोई चिंता की बात नहीं दोस्तों। आप लोग के लिए हम लोग मेहनत कर रहे हैं, ठीक है ना, आप ही लोग के लिए कर रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं हर चीज, कोई स्वार्थ नहीं, ठीक है। तो बस आपको थोड़ा सा अपना आ, बोलते हैं ना एफर्ट लगाना है और कुछ नहीं, एफर्ट लगाओ, देखो 90-95% इजीली मार्क्स आते हैं, इजीली आते हैं, करके देखो। लास्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्या बोल रहा है कि आउट ऑफ 1900 किलोमीटर, यानी कि जो हमारा कौन है, क्या नाम है इसका, विशाल नाम है, तो ये विशाल जो बंदा है ये कितना जा रहा है, 1900 किलोमीटर को ट्रैवल कर रहा है। क्या बोल रहा है कि out of 1900 kilometre Vishal travel some distance by bus and some by aeroplane, मतलब वो कुछ डिस्टेंस जो है वो बस से ट्रैवल कर रहा है। जैसे कि हम लोग का कभी-कभी कुछ दूर जाना होता है तो हम कभी-कभी कुछ एक रास्ता थोड़ा बस से जाना पड़ता है, फिर एयरपोर्ट आता है तो फिर हम एयरपोर्ट एरोप्लेन से जाते हैं। तो कुछ रास्ता उसने बस से ट्रैवल किया और कुछ रास्ता उसने किससे ट्रैवल किया, एरोप्लेन से ट्रैवल किया। बस से जब ट्रैवल कर रहा है तो उसका एवरेज स्पीड जो है वो 60 किलोमीटर पर आवर का स्पीड है। एवरेज स्पीड एरोप्लेन का जो है वो 700 किलोमीटर पर आवर है। उसको पांच घंटे लग गए जर्नी को कंप्लीट करने में। तो हमको पूछा है कि डिस्टेंस कैलकुलेट करो। विशाल ने जो ट्रैवल किया है बस से, बस से, हाँ इससे नहीं, एरोप्लेन से नहीं, बस से जितना ट्रैवल किया है, देख रहे हैं यहाँ पे, तो बस से जितना ट्रैवल किया है उसका जो डिस्टेंस है दोस्तों वो कैलकुलेट करने के लिए बोला है। कर लेंगे, बहुत सिंपल है, कैसे करना है यहाँ पे ध्यान लगा के देखना। सबसे पहले कि मैं मान लेता हूं कि लेट, जो हमारा फेवरेट डायलॉग है, क्या मान लूंगा कि लेट जो भी टाइम लग रहा है, ठीक है ना, हमको पता नहीं ना कितना टाइम लग रहा है, तो let the time taken by bus कितना लगेगा, समझ लो मैंने मान लिया कि एक्स घंटा लग रहा है, एक्स आवर्स लग रहा है। वैसे ही मैं मान लूंगा let the time taken by, taken by, ठीक है, ये सेम लिख देना, same, let the time taken by by aeroplane is equal to Y घंटा। तो मैंने मान लिया कि बस के लिए एक्स घंटा लग रहा है और एरोप्लेन के लिए कितना लग रहा है दोस्तों, वाई घंटा लग रहा है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब यहां पे कंडीशन अप्लाई करते हैं। अगर हमारा पहला कंडीशन यहां पे क्या बोलता है, पहला कंडीशन सोचो, दिमाग लगाओ, क्वेश्चन में ही आंसर होता है दोस्तों ये सब टाइप में। पहला कंडीशन बोला है कि जिसमें से 1900 किलोमीटर उसने ट्रैवल किया है, लेकिन उसका एवरेज स्पीड आप देखोगे तो 60 किलोमीटर बस से ट्रैवल किया है, तो 60 किलोमीटर बस से ट्रैवल किया यानी कि 60x। बस के लिए क्या माना आपने, कितना घंटा माना, एक्स माना, तो होगा 60x। एरोप्लेन के लिए कितना है, 700 किलोमीटर है, एरोप्लेन के लिए क्या माना है, वाई, तो दोनों का प्लस कर दो ना, दोनों को प्लस करना पड़ेगा, प्लस करोगे कि माइनस करोगे, प्लस ही करोगे क्योंकि यार बस से भी जा रहा है एरोप्लेन से भी जा रहा है, तो दोनों को तो ऐड करना पड़ेगा, यानी कि 60x प्लस 700y, कितना टोटल ट्रैवल किया डिस्टेंस उसने, 1900 किलोमीटर, खत्म।
ठीक है ना, समझ में आ रहा है? क्योंकि और ये आपको अगर डाउट आ रहा होगा कि ये कैसे आया तो मैं आपको सीधा बता देता हूँ। Speed is equal to distance upon time, ये फॉर्मूला है कि नहीं? Speed is equal to distance upon time है। ये हमने क्या लिखा है, ये क्या है, 60 क्या है, स्पीड है, ये एक्स क्या है, टाइम है। Speed multiply by time is equal to distance, time is equal to distance multiply by speed ना। तो ये क्या है एक्चुअल में, 1900 किलोमीटर क्या है, डिस्टेंस है, ठीक है, सॉरी हाँ देखो यहाँ भी, यहाँ भी गड़बड़ कर दिया मैंने। यहाँ पे देखो डिस्टेंस चाहिए ना हम लोग को, हम लोग को डिस्टेंस चाहिए। 1900 किलोमीटर एक्चुअली क्या है, डिस्टेंस है ना, तो distance is equal to speed multiply by time होगा ना। तो ये क्या है मेरा, ये स्पीड है, ये क्या है मेरा, टाइम है, जो मैंने माना हुआ है। दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, तो उसके लिए मल्टीप्लाई हुआ 60 multiply by x plus seventy, seven hundred multiply by y is equal to total distance 1900। समझ में आया बेसिक कॉन्सेप्ट? तो आप बोलोगे सर आपने 60 और एक्स को मल्टीप्लाई क्यों किया? ऑब्वियसली यार स्पीड और टाइम मल्टीप्लाई होंगे तभी तो डिस्टेंस मिलेगा, तभी तो 1900 आएगा। समझ में आ रहा है? ये बेसिक बेसिक चीजें दिमाग में रखा करो, हर चीज नहीं बता सकता, नहीं एक्चुअली मैं बता देता हूँ, ऐसी बात नहीं। आप देखो कि मेरा रिकॉर्ड है, हम लोग छोटी छोटी चीज बारीकी चीज जो होते हैं ना वो भी बता देते हैं, लेकिन कभी कभी हम लोग को भी ऐसा रहता है कि यार हमारे बच्चे स्मार्ट है, सब टैलेंटेड है, तो शायद ये चीज छोटी छोटी चीजें शायद उनको पता होगा, लेकिन कोई बात नहीं, 99.9% में हर चीज बता के चलता हूँ, जैसे कि आप जानते हो मेरे बारे में 2 साल से हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है। चलो ये हो गया हमारा पहला कंडीशन। लेकिन इसमें एक चीज है दोस्तों, 60 है, 700 है, 1900 है, कुछ कैंसिल आउट हो सकता है क्या इतने बड़े बड़े नंबर से? कुछ कैंसिल आउट हो सकता है ना, बिल्कुल हो सकता है। आप देखो 60, 700, 1900, ये कितने बड़े बड़े इक्वेशंस है, कितने बड़े बड़े इक्वेशन है। तो सबसे सबके टेबल में क्या कॉमन दिख रहा है आपको? ये 60 है, 10 से मल्टीप्लाई होगा 700, 10 से होगा, ये भी 10 से होगा, मतलब 10 से डिवाइड करो तो 10 से डिवाइड करोगे तो क्या बचेगा, 60, 10 से डिवाइड हो जाएगा तो 6 बचेगा, ठीक है, 6x बचेगा। 710 से डिवाइड हो जाएगा तो सिर्फ 70y बचेगा, करेक्ट है। और 1910 से डिवाइड हो जाएगा तो 190 बचेगा। तो हमारा क्या बच रहा है, 6x plus seventy y is equal to एक सौ नब्बे बच रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे और कुछ कैंसिल आउट हो सकता है, देखो हो सकता है ये टू, टू से भी डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ऐसा लिख देना अगर आपको डाउट आ रहा है ना, तो हमने ये जो चीजें की है वो क्या किया है, डिवाइड बाय 10 किया है। डिवाइड दिख रहा है कि नहीं आपको, कोने का नहीं दिख रहा है तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, डिवाइड बाय 10 किया। अब अगला स्टेप देखो, इसको भी मैं 2 से डिवाइड कर सकता हूँ, ये सबके टेबल में 2 आता है, तो 2 से डिवाइड करूंगा तो 6 डिवाइड बाय 2 3 हो जाएगा, तो थ्री एक्स प्लस सेवेंटी को डिवाइड बाय 2 करो मतलब 70 का आधा कितना हो जाएगा, thirty five y, one ninety, one ninety divide by two करो मतलब 190 का आधा, 190 का आधा मतलब कितना हो जाएगा दोस्तों, 95, करेक्ट है, 95 हो जाएगा ना, करेक्ट है। तो ये बन जाएगा मेरा इक्वेशन नंबर 1। ये मैंने क्यों किया, कैसे किया, इसको भी लिख दो यहाँ पे कि मैंने किससे डिवाइड किया, डिवाइड बाय 2। आप स्टेप लिख सकते हो, नहीं लिखोगे तो वो लोगों को समझ में आ जाता है कि आपने सिंप्लीफाई किया, मतलब छोटा बनाने की कोशिश की। जो इतना बड़ा था पहले sixty x plus seven hundred y equal to nineteen hundred जो था उसको मैंने छोटा बना दिया, three x plus thirty five y is equal to ninety five, ये आपका बन गया इक्वेशन नंबर 1। अब देखते हैं हमारा सेकंड इक्वेशन भैया क्या बोलता है, ठीक है ना, मार्कर चेंज कर लेता हूँ। सेकंड इक्वेशन क्या बोलता है देखते हैं।
सेकंड कंडीशन देखो ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन में। सेकंड कंडीशन ये बोलता है it takes five hours to complete the journey मतलब पूरी जर्नी कंप्लीट करने के लिए उसको पाँच घंटा लगा। ये मेरा सेकंड कंडीशन है मतलब चुपचाप मैं क्या लिख दूँगा? X मेरा बस से ट्रैवल किया उसने, y मेरा एरोप्लेन से ट्रैवल किया, टोटल कितना घंटा लग रहा है? सिर्फ़ पाँच घंटा लग रहा है। तो x plus y is equal to five तो हमारा क्या हो जाएगा? ये सेकंड इक्वेशन बन जाएगा, x plus y is equal to five. इसको मैं डाल दूँगा इक्वेशन नंबर टू में, करेक्ट है? डाल दिया। अब दोनों को एक ही नीचे एक लिख दो, क्या है? देखो कहाँ है, कहाँ गया मेरा पहला इक्वेशन? पहला इक्वेशन ये तो three x plus thirty five y is equal to ninety five. तो three x plus thirty five y is equal to ninety five, ये मेरा क्या है? इक्वेशन नंबर वन है। दूसरा इक्वेशन क्या मिला है मेरे को? X plus y, x plus y is equal to five, ये मेरा सेकंड इक्वेशन है, लिख दिया यहाँ पे। अब इसको सॉल्व करो साइमल्टेनियस इक्वेशन के साथ, लेकिन इसे सॉल्व हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, क्योंकि ये ऊपर थ्री है, नीचे थ्री नहीं है, इस पे थर्टी फाइव है, थर्टी फाइव नहीं है, तो मुझे किसी एक को तो सेम बनाना पड़ेगा। तो ये थ्री ऊपर है तो मैं थ्री इसको बना दूँगा ना सिंपली। तो मैं क्या करूँगा, चुपचाप इस इक्वेशन को मैं क्या करूँगा, सेकंड वाले इक्वेशन को पूरे को थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँगा, तो ये बन जाएगा थ्री एक्स, ठीक है ना। देखो ध्यान से क्या करना पड़ेगा मुझे, बस इसको इन शॉर्ट इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, ध्यान से देखो, पूरे को थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो मेरा नया इक्वेशन जो बनेगा वो कैसे बनेगा, यहाँ पे देखो ध्यान से, नया इक्वेशन जो बन रहा है वो क्या बनेगा, ऊपर तो सेम रहेगा पहले वाला, three x plus thirty five y जो ऊपर है पहला वाला सेम रहेगा ना, इसको कुछ नहीं किया मैंने तो ये सेम टू सेम रहेगा, ये इक्वेशन नंबर वन है, लेकिन दूसरे वाले को चेंज कर दिया, three multiply by x three x हो जाएगा, plus three multiply by y three y हो जाएगा, that will be equal to three five fifteen होता है, लिख दिया मैंने। इसको मैं मान लूँगा इक्वेशन नंबर नया वाला, क्या मान लूँगा, इक्वेशन नंबर नया वाला, मतलब इक्वेशन नंबर थ्री मान लेता हूँ। चलो अब इसको साइमल्टेनियस वाला इक्वेशन वाला सॉल्व कर लो। क्या करना पड़ेगा, थ्री थ्री को कैंसिल करने के लिए माइनस करना पड़ेगा, तो ये भी माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, 95 में से 15 माइनस कर दो, कितना बचेगा दोस्तों, 80 इज इक्वल टू 35 में से 3 माइनस कर दो, कितना बचेगा, 32 वाई बचेगा, और ये 3x 3x cancel हो जाएगा, तो therefore y will be equal to 80 upon thirty two. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? Y is equal to eighty upon thirty two, देखो जाएगा क्या, 16 के 12 में जाता है, 16 टू थर्टी टू, 16 फाइव eighty, five by two आ रहा है, यानी कि y will be equal to five by two. Y का वैल्यू कितना आया, y का वैल्यू आया फाइव बाई टू, इसका वैल्यू निकाल भी सकते हो ऐसे भी, is equal to two point five भी निकाल सकते हो, ये भी लिखोगे चलेगा, is equal to two point five भी लिख सकते हो, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फ्रैक्शन में रखोगे तो भी चलेगा, डायरेक्ट पॉइंट में निकालोगे तो भी चलेगा। फाइव बाई टू का मतलब टू पॉइंट फाइव होता है ना, फाइव बाई टू का मतलब टू पॉइंट फाइव होता है। अब क्या करना पड़ेगा, किसी एक में डाल दूँगा, तो put in equation number one, one में डाल दूँगा, नहीं चलो सेकंड में डालता हूँ, सेकंड वाला ज्यादा ईजी है। Put in equation number two, second वाला इजी है ना, देखो x plus y is equal to five है, x plus y is equal to five है, y का वैल्यू मुझे मिल गया है, y का वैल्यू कितना है, फाइव बाई टू है, तो y का वैल्यू क्या है, फाइव बाई टू, तो x plus five by two is equal to five, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, तो टू इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस फाइव, और ये टू फाइव क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा, तो two x will be equal to ten minus five, therefore x two x is equal to five, two x is equal to five, correct है, तो therefore x will be equal to again five by two, तो हमारा x का वैल्यू भी फाइव बाई टू ही आ रहा है, ठीक है, x का वैल्यू भी फाइव बाई टू आ रहा है, मतलब x is equal to two point five ही आ रहा है इन शॉर्ट। मतलब इन शॉर्ट हमारा जो x और y का वैल्यू आ रहा है वो 2.5 आ रहा है, करेक्ट है। X का वैल्यू y का वैल्यू भी 2.5 आ रहा है, करेक्ट है। आ गया आंसर, आंसर आ गया, क्या नहीं आया आंसर? यहां पे ध्यान से देखना। अब नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप यहां पे नेक्स्ट पेज में बता रहा हूं कि हमें एक चीज पता है दोस्तों कि हमें क्वेश्चन क्या पूछा था, हमें पूछा था कि फाइंड द डिस्टेंस, हमें पूछा था यहां पे कि फाइंड द डिस्टेंस जो बस से ट्रैवल कर रहा है। तो मुझे एक चीज पता है कि टाइम लग रहा है बस से ट्रैवल करने के लिए एक्स घंटा, मतलब जो मुझे एक्स का वैल्यू मिला है 2.5, ये क्या मिला है मुझे कि टाइम टेकन बाय बस मिला है। कितना मिला है दोस्तों, एक्स मिला है, यानी कि 4 घंटा मिला है, ठीक है, बराबर है, 4 घंटा मिला है। अब मुझे एक चीज पता है कि मेरा जो टाइम होता है, फॉर्मूला क्या है हमारा, मेन फॉर्मूला क्या है, मेन फॉर्मूला लिखो यहां पे कि speed is equal to distance upon time, ये हमारा मेन फॉर्मूला है, करेक्ट है। स्पीड मुझे पता है, देखो यहां पे ध्यान से, स्पीड यहां पे इन्होंने दे रखा था, बस से जो ट्रैवल कर रहा है वो, उसका स्पीड इन्होंने दे रखा था 60, करेक्ट है। मतलब मुझे स्पीड पता है तो स्पीड की जगह पे मैं लिख दूंगा 60 इज इक्वल टू डिस्टेंस मुझे निकालना है, वो लोग ने पूछा हुआ है कि डिस्टेंस आप निकालो, तो डिस्टेंस वैसी का वैसी रखूंगा, लिख दूंगा यहां पे मैं डिस्टेंस, समझ में आ रहा है कि नहीं। और टाइम जो था बस से ट्रैवल करने का वो अभी अभी हमने कैलकुलेट किया कितना है, 4 घंटा, तो यहाँ पे 4 लिख दिया, तो डिस्टेंस कितना आ जाएगा, तो डिस्टेंस विल बी 60 और 4 मल्टीप्लाई हो जाएंगे आपस में, तो distance will be equal to 60 multiply by 4, तो therefore distance will be equal to कितना आ जाएगा बताओ, 6 4 या 24 होता है, यानी 240, और यूनिट क्या आएगा, किलोमीटर आएगा, क्योंकि किलोमीटर में हर चीज दिया हुआ है। और ये आ गया हमारा दोस्तों फाइनल आंसर। क्लियर है कि नहीं, अब बताओ आप, है कि नहीं? तो इससे ज्यादा सिंपल एग्जांपल हो सकता है क्या, मुझे आप लोग कमेंट करके जरूर से बता देना। मतलब मैंने अपने लाइफ में जितने भी एग्जांपल सॉल्व किए सबसे इजीएस्ट एग्जांपल मुझे ये लगा, क्यों? क्योंकि इसमें मजा आया सॉल्व करने में यार, इतना बेहतरीन एग्जांपल था, बस दिमाग लगाना, पहला कंडीशन यहां से निकाल लिया, दूसरा condition x plus y equal to five, दोनों को सॉल्व किया, एक्स का वैल्यू वाई का वैल्यू दोनों का ही स्पीड जो हमें बोला था एक्स और वाई का, एरोप्लेन का भी ये निकाल लिया, एरोप्लेन का लेकिन यूज नहीं है क्योंकि पूछा नहीं था कुछ, तो ये निकाल लिया, लेकिन उसके वजह से एक्स मिल गया 4 घंटा। उसके बाद यहाँ पे आगे सॉल्व किया हमने, फॉर्मूला डाल के आगे आंसर देखो 240 किलोमीटर पर, sorry 240 kilometre is the distance travel by Vishal by bus, bus से वो 240 किलोमीटर उसने ट्रैवल किया है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीजें बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। तो इसी के साथ हमारा ये जो प्रैक्टिस सेट है जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 1.5 टोटली 100% कंप्लीट हो गया और ये पूरा का पूरा एंटायर चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब आप बोलोगे sir what about problem set, तो मैं आपको बता दूं कि प्रॉब्लम सेट के जो वीडियोस आएंगे वो अलग से आएंगे, यानी कि हमारा ये जो चैप्टर्स है उसमें हम लोग पूरा का पूरा topic plus practice set cover कराएंगे, लेकिन जो प्रॉब्लम सेट होता है उसके लिए हम एक नया सीरीज चालू करेंगे बहुत जल्द, जिसमें सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम सेट के ही क्वेश्चन हम सॉल्व करवाएंगे हर एक चैप्टर्स का। तो उसका चिंता नहीं करना, आपके राहुल सर है, उसकी जिम्मेदारी है, तो बिल्कुल चिंता ना करें, हम हैं आपके लिए, ठीक है।
आज के लिए इतना ही वीडियो। अब अगला जो लेक्चर वीडियो आएगा वो एक नया सब्जेक्ट, नया चैप्टर का वीडियो आएगा, बिल्कुल चिंता मत करना। साइमल्टेनियसली हर दिन हम वीडियोस ला रहे हैं आपके लिए टेंथ स्टैंडर्ड के लिए, नया बैच के साथ, नया डिजिटल बोर्ड के साथ। वैसे पुराने वाले तो पूरा ए टू जेड कंप्लीट ही है, आप जानते ही हो, और पूरा व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस प्रेजेंट ही है, बस अच्छे से जाए और अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहे। चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पर, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.